हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका jyoti ki rasoi with my blogs में। तो मैंने सुबह का पूजा पाठ वगैरह कर लिया है, खाना भी मेरा दोस्तों बन चुका है। अब मेरे पास जो खाली समय है मैं उसमें कुछ काम करने वाली हूँ। जैसे कि मैंने नमक बिछा दिया है गैस के ऊपर एक बड़े बर्तन में और डाल दिया उसमें शकरकंदी और आलू थोड़े से भुनने के लिए। तो जब तक ये आलू भुन रहे हैं तब तक मैं दूसरे काम निपटाती हूँ और बाकी और ये देखिए तो 20 से 25 मिनट में धीमी आंच पर मेरे आलू शकरकंदी दोनों ही कुक हो चुके हैं, पक चुके हैं। और अब मैं इसे बढ़िया से छील कर खाऊंगी। एकदम जैसे आग में भुने होते हैं ना, बिल्कुल वही स्वाद लगता है दोस्तों और बहुत ही मीठे लगते हैं। आलू में गैस पे उबालने से थोड़ा फीका हो जाता है, लेकिन इसमें जो पानी होता है सब सूख जाता है, तो बहुत ही टेस्टी और अच्छा लगता है। तो जब तक मैं इसे खा रही हूँ और खाने के बाद मैं दूसरा काम करने वाली हूँ, मैं कुछ पेड़ पौधों से जुड़ा काम करने वाली हूँ। जैसे मेरे पास कुछ पेड़ पौधे लगे हुए हैं थोड़े बहुत, तो मैं शकरकंदी खाकर बाहर आ गई हूँ। और जो मेरे पास ये तसला था ना दोस्तों, उसमें थोड़ी सी हरी धनिया लगी हुई है, बड़ी बड़ी देसी वाली, अच्छी वाली। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ और निकालने के बाद जितना भी वेस्टेज है, मतलब मिट्टी वगैरह है, खाद वगैरह, इसे मैं अच्छे से साफ़ करूँगी। और इसमें मैं एक पेड़ लगाने वाली हूँ, जो मेरा केले का पेड़ है, बृहस्पति भगवान का जो मैं पूजा करती हूँ उसी को। क्योंकि जो वो गमला है ना दोस्तों, वो बहुत छोटा हो गया था और उसमें एक नहीं दो तीन पेड़ हो गए थे, तो मैं इसीलिए उसमें पेड़ को मतलब ग्रो होने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, वो सूख रहा था, तो मैं इसमें ही ट्रांसफ़र इसे करूँगी। तो अब ये देखिए मैंने इसे पलट दिया है और धनिया को अच्छे से कम से कम एक गड्डी धनिया मेरी बन गई है, निकल आई है। तो मैं इसे अच्छे निकाल लेती हूँ और मिट्टी को साफ़ करके अच्छे से तैयार कर लेती हूँ। मैं घर में ही दोस्तों खाद बनाती हूँ, जैसे सब्जियों के उससे चीज़ों से, तो वो खाद मिलाऊंगी और ये मिट्टी में मिलाऊंगी। और थोड़ी सी मैं कंडे रखे हुए हैं सूखे हुए, जो गोबर से बनते हैं उपले, तो मैं उसे मैं तोड़ के इसमें मिला दूँगी। तो तीनों खाद मेरी एक साथ हो जाएंगी, यानी खाद, मिट्टी और गोबर की खाद, ऑर्गेनिक खाद मिलाकर तीनों खादें हो जाएंगी। सब मैं तीस तीस परसेंट लेके एक अच्छा सा गमला तैयार कर लूँगी। तो मिट्टी को पहले साफ़ कर लेती हूँ, उसके बाद सब कुछ मिलाकर अच्छे से केले के पेड़ को लगाऊंगी। तो ये जो केले का पेड़ है ना दोस्तों, मैं एक पेड़ तो इसमें लगा दूंगी और एक साथ ही इसमें छोटा सा पेड़ निकल रहा है। तो जो जिसमें ये केले का पेड़ पहले लगा हुआ था, मैं उसी में एक गमला और तैयार करके उसको भी लगा दूंगी। अगर हो सके तो वो ग्रो कर गया, चल गया, तो मेरे पास एक छोटा सा पेड़ तैयार हो जाएगा। तो इसीलिए मैं कोशिश करूँगी कि मेरे पास एक पेड़ अलग से और तैयार हो जाए दोस्तों। तो अच्छे से पहले तो मिट्टी को तैयार कर लेते हैं, उसके बाद फिर पेड़ को रोपते हैं। उसके बाद फिर मैं जो मेरे पास तुलसी जी हैं, वो थोड़ा जाड़े की वजह से पत्तियाँ उसकी झड़ गई हैं, अभी डंडियाँ नहीं सूखी हैं उसकी। तो अगर कहीं पानी वगैरह बरस गया ना, तो मेरा पेड़ हो सकता है फिर से उसी में ही ग्रो कर जाए। और अगर डंडियाँ सूखने से पहले ही बारिश नहीं हुई तो हो सकता है फिर उसे मुझे नया लगाना पड़ेगा। तो अभी चलिए कोशिश करते हैं, जो हो जाता है अच्छे होता है। तो देखिए मिट्टी में मैंने खाद मिला दी है जो मेरे घर में तैयार होती है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद इसमें डालकर लगा लेंगे गमला अपना। तो चलिए लगा लेते हैं और इसे अच्छे से निकाल लेते हैं। तो ये देखिए पूरा अभी तो पूरा जमा हुआ है इसमें और मैं इसे खाली कर लेती हूँ। खाली करने के बाद फिर इसे निकाल कर लगाऊँगी। आज दोस्तों मौसम थोड़ा अजीब सा है ना, कभी बदरी, कभी धूप, कभी कुछ। और धूप भी हो रही है तो इतनी तेज़ हो रही है जैसा लगता है कि कुछ है ही नहीं। और जब बादल आ रहे हैं तो जैसे लगता है थोड़ी थोड़ी ठंडी भी हो रही है। तो ये देखिए मैंने गमले को खाली कर लिया है और जो टब था उसमें थोड़ी सी मिट्टी डाल दी है और अच्छे से लगा देती हूँ। पहले मैं इस थोड़े से को पेड़ को साफ़ कर लूँगी, थोड़े से पत्ते जो हैं सूखे वाले उन्हें निकाल देती हूँ चाकू से काट कर और इन्हीं में नीचे ही मैं डाल दूँगी ताकि ये खाद में कन्वर्ट हो जाए, बदल जाए खाद के रूप में। तो इसके ऊपर से मैं डाल दूँगी मिट्टी और मेरा गमला ये हो जाएगा तैयार। दूसरा वाला गमला भी मैं इसी तरीके से तैयार कर लूँगी, उसमें जो छोटा पेड़ था वो मैं लगा दूँगी दोस्तों और अच्छे से रोप दूँगी। और जो मेरी तुलसी माता है उसमें भी मैं अच्छे से थोड़ा सा मिट्टी डालकर पथवारी जो पांच पथवारी रखी जाती हैं मैं उन्हें अच्छे से सजा दूँगी, रख दूँगी। अगर बारिश हो गई तो मेरे पास फिर से तुलसी माता वही चली जाएंगी और नहीं है तो फिर नई लगानी पड़ेंगी। तो चलिए कोशिश करते हैं जैसा भी हो। तो आज का वीडियो बस यहीं तक दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ दोस्तों, ये जो टब रखा है ना, इसी में मैं खाद को और उसमें डालती हूँ। तो ये टब भी मैंने आपको <laughs> दिख गया तो मैंने कहा चलो बता देती हूँ। तो इसी टब में मैं खाद जर्मिनेट करती हूँ। तो अब इसी के साथ मैं वीडियो को भी अंत में देती हूँ, विराम देती हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा मेरे चैनल को, ताकि मैं आगे से आगे मुझे मोटिवेशन मिले। और प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करा करिए। शेयर करने से दूसरे लोगों तक भी पहुँचेगा तो मेरा चैनल आगे बढ़ेगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।